जी स्टूडेंट, आज का हमारा टॉपिक है एंडोक्राइन सिस्टम का सेकंड ग्लैंड है, thyroid gland. जैसा कि आप डायग्राम में देख रहे हैं कि पिट्यूटरी ग्लैंड जो है वो क्या करता है, एक हार्मोन रिलीज़ करता है जिसे thyroid stimulating हार्मोन बोलते हैं। ये इंटीरियर लोब से जो है रिलीज़ होता है और ये डायरेक्टली एक्ट किस पे कर रहा है जी, thyroid gland के ऊपर डायरेक्ट डायरेक्टली जो है वो एक्ट करता है। सबसे पहले thyroid gland देखते हैं। ये लार्जेस्ट एंडोक्राइन ग्लैंड है ह्यूमन बॉडी में और अगर इसकी लोकेशन देखें तो ये नेक रीजन में पाया जाता है, लेरिंग्स के बिल्कुल नीचे। लेरिंग्स क्या होता है जी, वॉइस बॉक्स होते हैं। इसके अलावा आप देखते हैं हार्मोन्स कौन कौन से रिलीज़ होते हैं thyroid gland में। थायरोक्सिन हार्मोन रिलीज़ होता है, प्रोड्यूस होता है, जिसको आमतौर पे टी थ्री और टी फोर इन दोनों को कलेक्टिवली जो है वो थायरोक्सिन हार्मोन बोला जाता है। जी नेक्स्ट देखिएगा, एक सेकंड हार्मोन भी प्रोड्यूस होता है, that is the calcitonin hormone. हम वन बाय वन जो है इनका फंक्शन डिस्कस करेंगे। थायरोक्सिन हार्मोन जो है, थायरोक्सिन हार्मोन की प्रोडक्शन के लिए जो है वो एक जो है एक मिनरल चाहिए होता है, that is the iodine. Iodine जो होता है वो थायरोक्सिन की प्रोडक्शन के लिए ट्रिगर का काम करता है, यानी जब तक आयोडीन जो है वो नहीं मिलती थायरोक्सिन प्रॉपर वे में प्रोड्यूस नहीं होती है। अगर ऐसा हो जाए कि आयोडीन की डेफिशिएंसी हो जाए बॉडी के अंदर या डाइट के थ्रू जो है आयोडीन ले रहे हैं जो है वो कम होना शुरू हो जाए, तो thyroid gland जो है वो हार्मोन प्रोड्यूस नहीं कर पाते। एज अ रिजल्ट क्या होता है, जो thyroid gland होता है वो साइज़ में बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, इतना कि जैसा कि आप देखें ये पिक में आपको नेक रीजन पे जो है वो बाहर नज़र आ रहा है। ये डिसऑर्डर जो है वो क्या कहलाता है जी, गॉइटर कहलाता है। दो कंडीशंस पाई जाती हैं इसकी थायरोक्सिन की, एक तो है ओवर प्रोडक्शन और एक है डेफिशिएंसी। पहले हम देखते हैं हाइपोथायरॉयडिज्म। ये जब थायरोक्सिन हमारी बॉडी में कम मिकदार में प्रोड्यूस हो रहा होता है, अंडर प्रोडक्शन होता है, तो उसके नतीजे में क्या होता है, हमारी बॉडी में लो एनर्जी प्रोडक्शन होती है और ये स्लो डाउन कर देता है हमारी हार्ट बीट को, ठीक है। जबकि हाइपरथायरॉयडिज्म जो कि बिल्कुल इसके अपोजिट कंडीशन है, इसमें क्या होती है, वो अंडर प्रोडक्शन होता है अबव, वो जो नीचे वाला है जो अब हम डिस्कस करने वाले हैं हाइपर थायरॉयडिज्म, वो ओवर प्रोडक्शन शो करता है थायरोक्सिन की। उससे क्या होता है, बॉडी में एनर्जी प्रोडक्शन जो है वो मेटाबॉलिज्म हाई हो जाता है, एनर्जी प्रोडक्शन ज़्यादा हो जाती है। ये इंक्रीज़ करता है हार्ट बीट और इसके अलावा स्वेटिंग भी होती है, शिवरिंग ऑफ हैंड जो है वो इसकी निशानी होती है। इसका मतलब क्या होता है, थायरोक्सिन ब्लड में जो है वो बॉडी में ज़्यादा होना शुरू हो गया है और वो हाई मेटाबॉलिक रेट की तरफ लेके जा रहा है।
जी सेकंड हार्मोन देखिएगा ज़रा, कैल्सिटोनिन हार्मोन जो है, कैल्सिटोनिन हार्मोन जो है वो क्या करता है, ब्लड के अंदर जो है वो आयंस को कम करता है। कौन से आयंस को? कैल्शियम आयंस को, और इनकी एब्जॉर्प्शन करवा देता है बोन्स में। कैल्शियम मूव करता है ब्लड से बोन्स में और ये बोन्स को स्ट्रॉन्ग करने में हेल्प आउट करता है। कैल्सिटोनिन हार्मोन जो है वो ब्लड से कैल्शियम आयन लेता है, कलेक्ट करता जाता है और डिपॉजिट करवाता जाता है कहाँ से? बोन में। अगर आप यहाँ पे देखें तो प्लाज्मा जो है, ब्लड प्लाज्मा से कैल्शियम मूव करता जा रहा है किसकी तरफ? आपके सामने बोन में डिपॉजिट करता जा रहा है। ठीक है, हम कैल्शियम जो है वो डाइट के थ्रू ले रहे हैं, मिल्क में है, बटर में है, उससे ले रहे हैं। तो कैल्सिटोनिन जो है वो क्या करता है, ऊपर कैल्सिटोनिन लिखा हुआ है और वो प्लाज्मा से ले लेके आपकी बोन के अंदर जो है वो डिपॉजिट करवाता जाता है। तो ये था कैल्सिटोनिन हार्मोन का फंक्शन। जी ज़रा नेक्स्ट चलते हैं, थर्ड जो है पैराथायराइड ग्लैंड जो है, ये फोर ग्लैंड्स होते हैं कलेक्टिवली और ये पाए जाते हैं पोस्टीरियर साइड पे, thyroid gland के पोस्टीरियर साइड पे आपको ये नज़र आ रहे हैं, one two three four, four dots आपको नज़र आ रहे हैं। ये एक्चुअली क्या है, पैराथायराइड ग्लैंड्स होते हैं। इसमें पैराथायराइड हार्मोन जो है वो सिक्रीट होता है पैराथायराइड ग्लैंड से, और ये क्या करता है, ब्लड के अंदर कैल्शियम आयन का लेवल हाई करता है। ये कैल्सिटोनिन हार्मोन जो हम पीछे पढ़ के आए हैं उसके क्या करता है, अपोजिट जॉब करता है। जी एंडोक्राइन सिस्टम में अगर आप देखें तो आप लेरिंक्स है टॉप पे और नीचे जो है आपको ब्लैक आउटलाइन में जो है वो क्या नज़र आ रहा है, thyroid gland और डॉट आपको ब्लैक नज़र आ रहे हैं। That these are four, ये फोर होते हैं और इनको पैराथायराइड ग्लैंड बोलते हैं। ठीक है, बाकी ट्रैकिया है, स्टर्नम है, चेस्ट बोन जिसे बोलते हैं, रिब वगैरह शो की जा रही है। तो ये फोर, अगर आप यहाँ पे इस डायग्राम में भी बचे देखें तो यहाँ पे आपको ग्रीन डॉट्स नज़र आ रहे हैं। ये क्या हैं, ये आपके पैराथायराइड ग्लैंड्स हैं और ये जो आपको कैरेट कलर में नज़र आ रहा है that is the thyroid gland. जी इसके ज़रा देखते हैं ओवर प्रोडक्शन और डेफिशिएंसी भी देखते हैं किसकी, पैराथायराइड हार्मोन की। यहाँ पे अगर देखें तो अगर इसकी ओवर प्रोडक्शन होना शुरू हो जाए पैराथायराइड हार्मोन की तो क्या होगा, अगर ये नॉर्मल से ज़्यादा है तो क्या होगा, बोन से आपका कैल्शियम निकल निकल के ब्लड में ऐड होना शुरू हो जाएगा। जितनी ज़्यादा इसकी ओवर प्रोडक्शन होगी उतना ही कैल्शियम जो है बोन से निकल निकल के ब्लड में आता जाएगा। एज अ रिजल्ट क्या होगा, बोन्स जो हैं वो ब्रिटल हो जाएंगी, क्या हो जाएंगी, खोखली होना शुरू हो जाएंगी। हेल्दी बोन देखें और ये देखें इसके अंदर से क्या निकल गया, ऑस्टियोपोरोसिस यानी बोन्स का सॉफ्ट होते जाना, खोखला होते जाना वक्त के साथ साथ। एक्चुअली हुआ क्या है, उसमें से कैल्शियम निकल निकल के आपके ब्लड में ऐड होता जा रहा है, किसकी वजह से, over production of parathyroid hormone की वजह से। डेफिशिएंसी अगर देखें हम अगर इसकी लो प्रोडक्शन होगी पैराथॉर्मोन की तो ये क्या होगा, कैल्शियम का जो लेवल है ब्लड के अंदर वो लो होता जाएगा। जितना कैल्शियम ब्लड के अंदर लो होता जाएगा वो आपको मस्कुलर डिजीज़ की तरफ लेकर जाएंगे, जिससे मसल जो है वो ट्विच कर जाते हैं, क्रैम्प कर जाते हैं, अकड़ जाते हैं, जिसको टेटनी बोलते हैं। ठीक है, ये कंडीशन जिसमें अचानक से आपके मसल जो हैं वो एकदम से खिंच जाते हैं या क्रैम्प कर जाते हैं या ट्विच कर जाते हैं, मुड़ जाते हैं, उसको टेटनी बोला जाता है। तो जी ये था हमारा आज का टॉपिक जिसमें हमने टू जो है एंडोक्राइन के ग्लैंड्स पढ़े। एक था हमारे पास parathyroid gland, the second one is हमारे पास है जी thyroid gland. जी आपने इसको अच्छे से तैयार करना है और ये बोर्ड के हिसाब से, क्योंकि एंडोक्राइन सिस्टम है और आपका फर्स्ट पोर्शन जो था ब्रेन का, ये दो मेन टॉपिक रह चुके हैं ए एल पी के अकॉर्डिंग, तो आपने इसको ध्यान से अच्छे से तैयार करना है।